आपसे भी का स्वागता है सिद्वेत के इस चैनल पे जिसमें आज मैं आपके लिए लेकाया हूँ साइन्स के एक टॉपिक नुटिशन एंड हुमन हेल्थ यानि की पोशक तत्व और मानव स्वास्तिय हैं एसी चीजें जो बॉडि को ग्रोथ करवाने के लिए जो बॉडि को डेलापमेंट पे रखने के लिए बहुत ज़ादा ज़रूरी होती है इन्हें हम बहुत हैं नूट्रियंट्स यानि की पोशक तत्व पोशक तत्व को शरीर में लेना उसे यूज करना उसे प्रोसेस करना यानिकि न्यूट्रियंस को बॉड़ी में रिसीव करके उसे प्रोसेस करना इस चीज को का जाता है nutrition, तो आप nutrient और nutrition इन दोन में फर्क अच्छे से समझे, आप पोशक तत्व और portion दोन में फर्क समझेगा, पोशक तत्व यानि कि nutrients वो चीज़े हैं, जो हमाई लिए ज़रूरी है, जैसे protein, vitamins, carbohydrates, minerals या और ऐसी जो भी चीज़ है उन सब को मूलेंगे nutrients यानि कि पोशक तत्व और nutrients को body में receive करके उसे use करना है, उसे process करना है, इससे खाजाता है portion यानि कि nutrition, अब nutrient को आगे लेके हम चलता है, food, food एक ऐसी चीज़ है, जिसके तुरूरी हमें nutrients मिला करता है और हम ज्यादा था nutrients receive करने के लिए food का ही use करता है, तो मैं food से related बात करता हूँ, ऐसा food यानि कि ऐसा भोजन, जिसमें आपको nutrition rich contents मिलते हैं, यानि कि अगर आपको पोशक तत्व हो कि अधिकता किसी भी food में मिलते हैं, या फिर पोशक तत्व परयात मातरा में हो, यानि कि nutrients जो है enough quantity में हो, ऐसे food को हम बोलता है, balanced diet, यास मैं एक बार फिर से बोलता हूँ, ऐसा food या ऐसी diet, जिसमें आपको nutrients enough quantity में मिले, इने हम बोलता है, balanced diet, या फिर हम भी नहीं कहता है, संतुलित अहार, ऐसा food या ऐसा भोजन, जिसमें आपको nutrients पूरी मातरा में नहीं मिल पाते ह तो आपको कुछ बिमारियों का सामना करना पड़ सकता है या फिर आप कुछ बिमारियों में घिर जाओगे सो बैलेंस डाइट और अन बैलेंस डाइट आप समझ चुके हैं यानि कि न्यूट्रेंट्स यानि पोशक्ततों के इनफ कॉंटिटी परियाफ्ट मातरा या फिन न्यूट्रेंट्स की इनफ कॉंटिटी का ना होना है यानि कि पोशक्ततों के परियाफ्ट मातरा में ना होना बैलेंस डाइट और अन बैलेंस डाइट अब इनों लेकर आगे चलता है यदि आप अन बैलेंस डाइट को फॉलो कर रहे हैं यानि कि अगर आपके खाने में पूरी तरह से पोशक्टातों की कमी Malnutrition यानिक protein cupotion, vitamin malnutrition और minerals malnutrition Proteins related cupotion, vitamins related cupotion और minerals related cupotion अगर आपके शरी में proteins की कमी है या proteins की excess है बहुत ज़ादा है तो उस case को आप बोलेंगे protein malnutrition या अगर आपके body में vitamin की excess और lack यानिकी अधिकता या कमी है तो आपसे बोलेंगे vitamin malnutrition यानि cool portion और अगर आपके शरी में minerals की lack और excess है यानिकी कमी या अधिकता है तो आपसे बोलेंगे vitamin malnutrition protein malnutrition से लेटर मैं पहली बात करता हूँ protein की अगर बोजन में कमी रहती है आपके शरी में protein की कमी रहती है तो क्योंकि protein का का काम आपके body में growth करवाने का होता है तो आपके body का growth जो है वो disturb हो जाता है वो रुख जाता है so इससे भी आपके body में बिमारिया हो सकते है यानिकी अधूरा विकास या फिर body में किसी और तरह की शती है so इससे related कुछ बिमारिया होती ही रहती है जिनमें से दो main में आपके सामने नाम दोंगा that is quasher core and merasmus या ऐसा आपके book में ही दिये गए है quasher core और merasmus जिसमें usually body का pale होना है यानिकी शरीर का रंग हलका होना पेट फूल कर बाहर आना यानिकी सूच जाना आते दिखना, शरीर के हड्यां दिखना, body में भूख की कमी होना body में energy की कमी होना ये सब होता है तो ये सब होता है आपके पास quasher core और merasmus को लेकर इसके बाहर में बात करूँगा vitamin man nutrition को body में vitamins की जरुत होती है अलग-अलग तरकी बिमारियों से बचने के लिए ऐसे vitamins का काम आपको बिमारियों से रोगों से बचाने का होता है मैं कुछ नाम लूँगा आपके सामने सबसे पहले में बात करूँगा vitamin A vitamin A की अगर आपकी body में कमी होती है तो आपको raton दी है next vitamin C अगर आपकी body में vitamin C की कमी होती है जिसमें हडियों का मुर्णा एंठनाने यह सब चीज़े होती रहती है तो यह होता है आपके पास vitamin malnutrition next मैं बात करूँगा आपसे minerals malnutrition यानि की खनीज लवन ऐसी चीज़ वोकर आपकी body में कमी है access होना खनीज लवनों की कमी से भी likewise आपके पास calcium phosphorus, iodine इन सब चीज़ों की अगर कमी होती है तो भी आपको coup potion के अंदर पे रखा जाएगा इनमें आपके हड़ियों में कमी रहना हड़ियों का मुर्णा, हड़ियों का जल्दी तूटना आपके muscles contraction यानि के mass patient में security अगरा इस तरके बिमारे रहा सकती है ओके, सो ये था आपके पास nutrient and balance diet और unbalance diet को follow करना या फिर next thing was malnutrition, सो ये मेरे वीडियो का आज का पहला ही पार था मैं इसलिए lesson के अगले part के बारे में भी आपस बात करूँगा तो एक बार आप इसको जरूर आगे वापस देखेगा part second के लिए जिसका एंडर पर मैं आपके लिए obesity, water and blood pressure से लेटर बात करूँगा so keep continuous watching आप देखते रहेगा, like कीज़ेगा, subscribe कीज़ेगा ही पर मैं फिर से आपको ज़रा शौट में बताता हूँ nutrients, body के लिए essential things, nutrients को receive करना, nutrition, nutrition के बारे हम बात करेंगे, food, food आपके पास जो होता है, दो तरस से हो सकता, unbalanced food याने unbalanced diet, या फिर balanced diet, संतुलित आहार, या फिर और संतुलित आहार, next was malnutrition, malnutrition लेटर हमने बात की थी, कि body मागर केसी बितरा के, minerals की, या फिर केसी बितरा के, nutrients क कमी या access हो जाए, तो आप उसे बोलेंगे malnutrition, protein malnutrition, vitamin malnutrition and malnutrition